नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग deaerator के बारे में बात करने वाले हैं और बहुत डिटेल में बारे डिटेल में deaerator के बारे में बात करेंगे। बेसिकली हम लोग बात करेंगे कि deaerator का पर्पस क्या है, ये क्या काम करता है, deaerator का working principle क्या है, deaerator के क्या-क्या पार्ट है, उसके कंपोनेंट्स हैं, वो कैसे दिखते हैं, एक्चुअल में कैसे दिखते हैं वो भी देखेंगे। और फिर ये भी बात करेंगे कि deaerator के operating parameters क्या-क्या हैं और वो एक पैरामीटर को चेंज करने से deaerator के फंक्शन में क्या इंपैक्ट आएगा ये भी देखेंगे। और फाइनली हम लोग बात करेंगे deaerator को हाइट पे रखा जाता है तो उसका क्या पर्पस होता है। तो बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा। अब सबसे पहले हम लोग deaerator का पर्पस समझते हैं कि deaerator का पर्पस क्या है। पर deaerator का पर्पस समझने के पहले समझते हैं deaerator एक्चुअली होता क्या है। deaerator एक्चुअली एक मैकेनिकल डिवाइस है जिसकी मदद से वाटर में से ऑक्सीजन और non condensable gases like C O two को रिमूव किया जाता है, इसलिए इसको deaerator भी कहा जाता है। एज if जैसे वाटर में से एयर को रिमूव कर दिया। अब ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को पानी में से निकालने की ज़रूरत क्यों है, ये पहले समझते हैं। देखिए, हमने एक Corrosion के बारे में बात किया था, Corrosion रिफाइनरी में कैसे होता है, इसका एक बहुत डिटेल में वीडियो डाला था, उसमें Corrosion के सारे mechanism को बहुत डेप्थ में एनालिसिस किया था। तो एक्चुअली ऑक्सीजन और सी ओ टू ना Corrosion में पार्टिसिपेट करते हैं, कैसे करते हैं उसको जानने के लिए आप वो पूरा वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे हम ब्रीफली उसको समराइज करते हैं जिससे आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली में ऑक्सीजन और सी ओ टू क्या प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। देखिए, Corrosion का जो mechanism है ना वो Electrochemical mechanism होता है, और भी ड्राई केमिकल mechanism भी होता है, बट मोस्टली Electrochemical mechanism होता है। उसमें जो Corrosion होता है वो एक रेडॉक्स रिएक्शन होता है, जहाँ पे एक एनोडिक रिएक्शन भी होता है और एक कैथोडिक रिएक्शन भी होता है। और जहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है, जहाँ पे एनोडिक रिएक्शन होता है वो मेटल तो कोरोड हो जाता है, और जहाँ पे कैथोडिक रिएक्शन होता है वो कोरोड नहीं होता है। बट अब जैसे देखिए ये एनोडिक रिएक्शन है, यहाँ पे एक्चुअली इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा है। अगर यहाँ पे कैथोडिक रिएक्शन नहीं होगा तो फिर ये इलेक्ट्रॉन फर्दर आगे नहीं निकलेगा, लेकिन यहाँ पे चूंकि कैथोडिक रिएक्शन भी हो रहा है तो वो इलेक्ट्रॉन फर्दर कंज्यूम हो जा रहा है, इसलिए एनोडिक रिएक्शन फर्दर आगे बढ़ते जा रहा है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन क्या करता है ना, कैथोडिक रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। कैथोडिक रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने की वजह से क्या होता है कि ये इलेक्ट्रॉन को कंज्यूम करते रहता है और इलेक्ट्रॉन को कंज्यूम होने की वजह से आयरन फर्दर ऑक्सीडाइज होते रहता है, इलेक्ट्रॉन फर्दर प्रोड्यूस होते रहता है और आयरन कोरोड होता रहता है, यानी मेटल कोरोड होता रहता है। तो एक तो ऑक्सीजन के साथ ये प्रॉब्लम है कि ये कैथोडिक रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है और जिसकी वजह से Corrosion को ये सपोर्ट करता है। ठीक है, तो ओवरऑल इस रिएक्शन को देखा जाए तो इस रिएक्शन से F E O H the whole two बन गया। अब एक तो ये बात है, दूसरा बात ये है कि ऑक्सीजन ये सिर्फ आ, मतलब कैथोडिक रिएक्शन न्यूट्रल मीडियम में ही कैथोडिक रिएक्शन को पार्ट प्रमोट नहीं करता है, इवन एसिडिक मीडियम में भी कैथोडिक रिएक्शन को प्रमोट करता है। तो ये देखिए एक और रिएक्शन है, यहाँ पे भी रिडक्शन रिएक्शन हो रहा है। जितना ये ये रिएक्शन है ये सारे Electrochemical रिएक्शन है जो कि मोस्टली रिफाइनरी या प्रोसेस इक्विपमेंट्स में होते हैं, power plant में भी, ये सभी में, वो सभी में रेडो, रेडॉक्स रिएक्शन में जो कैथोडिक रिएक्शन है वो या तो ये होता है, या तो ये होता है, या तो ये होता है। और ये तीनों कैथोडिक रिएक्शन एनोडिक रिएक्शन जिसकी वजह से मेटल्स कोरोड होता है उसको प्रमोट करते हैं। तो वो आप देखिए, अगर एसिडिक मीडियम है तो वो कैथोडिक रिएक्शन है, वो आयरन को कोरोड करेगा। अगर न्यूट्रल मीडियम है तो वहाँ पे अगर ऑक्सीजन है तो वो कोरोड करेगा, और एसिडिक मीडियम है और ऑक्सीजन है तो एक फर्दर एक अलग से रेडॉक्स रिएक्शन हो गया, तो वो ये फर्दर कैथोडिक रिएक्शन को ज़्यादा प्रमोट होगा, तो इसलिए एनोडिक रिएक्शन भी ज़्यादा बढ़ेगा और कोरोजन ज़्यादा होगा। तो अल्टीमेटली यहाँ से क्या समझ में आया कि ऑक्सीजन जो है ना, ऑक्सीजन कोरोजन को बहुत प्रमोट कर रहा है कैथोडिक रिएक्शन की मदद से, क्योंकि कैथोडिक रिएक्शन में ऑक्सीजन को कंज्यूम करते जा रहा है और जिसकी वजह से, वजह से आयरन आयरन कोरोड होते जा रहा है। तो इसलिए ऑक्सीजन को हटाना जरूरी है क्योंकि ये कोरोजन में पार्टिसिपेट कर रहा है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है कि कैथोडिक और एनोडिक रिएक्शन म्यूचुअली डिपेंडेंट है। अगर एक कोई भी चीज एक रिएक्शन को प्रमोट करेगा तो दूसरा रिएक्शन भी प्रमोट हो जाएगा। कैथोडिक रिएक्शन को प्रमोट करता है ऑक्सीजन इधर न्यूट्रल सॉल्यूशन में या फिर एसिडिक सॉल्यूशन, दोनों में ही कैथोडिक रिएक्शन को प्रमोट करता है, इसी वजह से मेटल कोरोड हो जाता है। अच्छा, CO2 के साथ क्या प्रॉब्लम है? CO2 वाटर के साथ रिएक्ट करके H2CO3 बनाता है और H2CO3 ultimately H plus acidic होता है तो H प्लस बनाता है, तो ये भी कैथोडिक रिएक्शन को प्रमोट करता है। तो ये दोनों ही कोरोजन में पार्टिसिपेट करते हैं। एक्चुअली ऑक्सीजन ज़्यादा डेट्रीमेंटल है क्योंकि ऑक्सीजन एक साथ साथ एक और रिएक्शन में प्रमोट कर देता है, तो इसलिए ऑक्सीजन ज़्यादा डेट्रीमेंटल है। CO2 भी डेट्रीमेंटल है क्योंकि ये एसिडिक रिएक्शन को प्रमोट करता है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है कि oxygen is highly corrosive when present in hot water, even a small concentration can cause serious problem because pits can penetrate deep into the, मतलब एक्चुअली क्या है, ये कोरोजन होता है ना तो पिटिंग टाइप ऑफ कोरोजन करता है, ठीक है। और कहाँ कहाँ कर सकता है? Boiler feed water लाइन में कर सकता है, इकोनोमाइजर में कर सकता है, बॉयलर ट्यूब्स में कर सकता है, कंडेंसेट लाइंस में कर सकता है। और इसके अलावा जो आयरन ऑक्साइड जो ऑक्सीजन कोरोजन प्रोडक्ट बनता है वो फिर ट्यूब्स के अंदर डिपॉजिट हो जाता है, तो फाउलिंग का भी एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो इसलिए ऑक्सीजन को और कार्बन डाइऑक्साइड को निकालने का जरूरत है। तो पर्पस ऑफ deaerator क्या हो गया? एक तो नॉन कंडेंसेबल गैस को रिमूव करना है, क्यों? कोरोजन को अवॉइड करने के लिए। इसके अलावा ये deaerator में फीड वाटर का टेम्परेचर भी बढ़ता है, इसका भी ज़रूरत है। अगर deaerator से डायरेक्टली बॉयलर में फीड वाटर को भेज रहे हैं तो इसका ज़रूरत है, क्योंकि अगर ठंडा फीड वाटर भेज देंगे तो थर्मल शॉक लग सकता है बॉयलर में। आ, बहुत बार ऐसा होता है कि deaerator से जो boiler feed water बनता है वो फर्दर हीट एक्सचेंजर के थ्रू गर्म होकर के फाइनली बॉयलर ये बॉयलर में जाता है, तो वहाँ पे ये इशू नहीं है। बट अगर डायरेक्टली जा रहा है तो टेम्परेचर बढ़ाने के भी काम आ रहा है deaerator का, ये भी पर्पस है। और फाइनली deaerator एक स्टोरेज टैंक प्रोवाइड करता है boiler feed water pump का। तो ये तो इसका पर्पस हो गया। अब हम लोग deaerator के बारे में बात करते हैं कि deaerator कैसे होता है। तो एक deaerator का एक basic P N I D diagram type का बनाया हूँ यहाँ पे।
यहाँ पे आप देखिए कि deaerator में बेसिकली दो ड्रम है, एक तो हॉरिजॉन्टल ड्रम है जिसको वेसल, वेसल भी बोल सकते हैं, वेसल टाइप दिखता है, और एक वर्टिकल वेसल टाइप दिखता है। अब ये जो वर्टिकल वेसल है ना, ये एक्चुअली वेसल नहीं है, ये एक डिस्टिलेशन कॉलम या बेसिकली स्ट्रिपिंग कॉलम टाइप का चीज़ है, और ये एक्चुअली में वेसल टाइप का चीज़ है। तो इसमें क्या होता है कि ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसी में मेनली deaerator का काम, डीएरेशन का काम होता है। तो आप इसको बोल सकते हैं deaerator है, और नीचे वाला जो है बेसिकली स्टोरेज टैंक है या स्टोरेज वेसल है, ठीक है। अब इसमें काम कैसे हो रहा है, यहाँ पे आप देखो, इसका डायग्राम देखो, तो यहाँ पे deaerator के टॉप से हम फीड दे रहे हैं, जो फीड वाटर दे रहे हैं, जिस जैसे डीमिनरलाइज वाटर है क्योंकि डीएम वाटर में ऑक्सीजन या CO2 रहता है। इसके अलावा हम इस कंडेंसेट, जो टरबाइन से जो कंडेंसेट बनता है ना, टरबाइन में जो स्टीम जाता है और फाइनली जो कंडेंसेट बनता है उसको भी यहाँ पे हम देते हैं, और ये दोनों करके हम डी deaerator में फेड किए। अब deaerator में फेड करके ये deaerator में यहाँ पे ट्रेज होते हैं या पैकिंग होता है, और वहाँ पे नीचे से हम स्टीम प्रोवाइड करते हैं। तो एक तरह से टॉप से पानी यानी डीएम वाटर और कंडेंसेट जो भी हम मिक्स होके आ रहा है, और नीचे से हम स्टीम प्रोवाइड करते हैं, और ये काउंटर करंट कांटेक्ट होता है, और यहाँ पे स्ट्रिपिंग एक्शन होता है। स्ट्रिपिंग एक्शन होने से डीएम वाटर में से ऑक्सीजन और CO2 रिमूव हो जाता है, जो अल्टीमेटली यहाँ से वेंट हो जाता है, और फाइनली जो ऑक्सीजन और CO2 रिमूव होने के बाद जो पानी बनता है वो यहाँ पे नीचे आ जाता है स्टोरेज टैंक में, ठीक है। तो ये ऐसे मैकेनिज्म होता है। अब यहाँ पे जो इस इसको एक बार हम जस्ट दिखाते हैं कि एक्चुअली ये दिखता कैसे है। इसके जो ट्रेज होते हैं ना, ये थोड़ा अलग टाइप के ट्रे होते हैं। यहाँ पे ये देखिए, ये जो एलपीएस टीम है इसका एक डिस्ट्रीब्यूटर है और ऊपर ट्रे दिख रहा है, मतलब मैं स्टोरेज टैंक में से घुस के इसको फोटो लिया। और ये देखिए, ये जो स्टोरेज टैंक के, ये सॉरी deaerator के ट्रे हैं, ये थोड़ा अलग टाइप के दिखते हैं। तो अब इसको थोड़ा और अच्छे से समझते हैं कि इसमें हो क्या रहा है। पहले तो पानी जा रहा है, पानी यहाँ पे एक स्प्रे नोजल्स है, नोजल्स के थ्रू यहाँ पे स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में ब्रेक हो जा रहा है, ठीक।
और ब्रेक क्यों कर रहे हैं? ब्रेक इसलिए कर रहे हैं क्योंकि स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में ब्रेक होने से कांटेक्ट मतलब सरफेस एरिया बढ़ जाएगा वाटर का, क्योंकि ड्रॉपलेट में स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में कन्वर्ट हो गया ना, तो सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से हीट ट्रांसफ़र के लिए एरिया बढ़ जाएगा। तो स्टीम के जब कांटेक्ट में आएगा तो हीट ट्रांसफ़र ज़्यादा होगा, ईजिली हीट ट्रांसफ़र होगा। उसी तरह यहाँ पे ट्रे भी दिया गया है। ट्रे का भी पर्पस यही होता है कि ट्रे एक कॉन्टेक्ट सरफेस एरिया बढ़ाता है, तो उसकी वजह से भी एक हीट ट्रांसफ़र एरिया बहुत बढ़ जाएगा।
ठीक है। और ब्रेक होने के बाद ट्रे से नीचे की तरफ गिर रहा है और बॉटम से एक स्टीम है और वो भी एक डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू पार हो रहा है और स्टीम ऊपर जा रहा है। तो एक तरह से पानी जा रहा है नीचे, आ, मैं इसको ले लेता हूँ पानी को, सॉरी ब्लू से दे लेता हूँ। पानी जा रहा है नीचे और स्टीम जा रहा है ऊपर। अब क्या हो रहा है कि पानी तो आ, मतलब डीएम वाटर का टेम्परेचर तो कम है और ये स्टीम का टेम्परेचर तो ज़्यादा है, तो ये जब इसके कांटेक्ट में आता है ना तो डीएम वाटर स्टीम का मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है वो कंडेंस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डीएम वाटर को हीट अप करने में काम में आ जाएगा। तो हीट अप करने में काम में आ जाएगा तो डीएम वाटर को गर्म करने में स्टीम यूज होगा और डीएम वाटर धीरे धीरे गर्म होकर के बॉइलिंग पॉइंट टेम्परेचर तक चला जाएगा। और यहाँ तक बॉइलिंग पॉइंट टेम्परेचर तक लाने में जितना स्टीम यूज हो गया ना वो तो स्ट्रिपिंग एक्शन के काम में नहीं आया, बाकी जो बचा हुआ स्टीम है ना वो स्ट्रिपिंग एक्शन के काम में आता है। वो कैसे? तो देखिए मैंने एक बहुत पहले स्टीम स्ट्रिपर कैसे काम करता है इसके बारे में भी मैंने बताया था, स्टीम stripper column के बारे में, ये वीडियो आप चाहें तो देख भी सकते हैं। वहाँ पे मैंने बताया था कि स्ट्रिपर में बेसिकली क्या करता है कि स्टीम जा करके हाइड्रोकार्बन वेपर का पार्शियल प्रेशर कम कर देता है और पार्शियल प्रेशर कम करने के लिए बाकी का हाइड्रोकार्बन में से लाइटर कंपोनेंट बाहर आ जाते हैं और इस तरह से स्ट्रिपिंग एक्शन होता है। यहाँ पे जो पानी में जो कोई लिक्विड को वेपराइज नहीं करना बल्कि पानी में गैसेस डिजॉल्व है उसको निकालना है। तो पानी में से अगर गैसेस को डिजॉल्व है उसको निकालने के लिए भी यहाँ पे भी स्ट्रिपर वैसे ही काम करता है। स्टीम जो कंडेंस मतलब स्टीम जो यूज हो गया, सॉरी स्टीम जो यूज हो गया बॉइलिंग में वो तो ठीक है, बाकी जो बचा हुआ स्टीम है ना वो बेसिकली जो गैसेज है नॉन कंडेंसेबल गैसेज है उसका पार्शियल प्रेशर कम कर देता है और पार्शियल प्रेशर कम करने की वजह से डीएम वाटर में से बाकी का जो नॉन कंडेंसेबल गैस है वो बाहर निकल जाते हैं। तो इसलिए जो एक तरह से आप बोल सकते हैं कि एलपी स्टीम जो नॉन जो अनकंडेंस बचा रह गया वही आपका बेसिकली काम आया स्ट्रिपिंग एक्शन में। तो इसलिए जो यहाँ से जो टॉप से जब गैसेज निकलती है, जो नॉन कंडेंसेबल गैसेज और साथ में स्टीम भी निकलता रहता है, तब हम इंश्योर कर पाते हैं कि सफिशिएंट स्टीम दिए थे ताकि स्ट्रिपिंग एक्शन हो पाया, ठीक है। और इसलिए अगर आप इसमें देखोगे कि deaerator के टॉप से जो वेंट रहता है उसमें स्टीम दिखता रहता है। जैसे अगर यहाँ पे एक deaerator है, यहाँ पे देखिए जो टॉप का जो वेंट है यहाँ पे स्टीम नहीं निकल रहा है, इसका मतलब हम सफिशिएंट स्टीम दे ही नहीं रहे। जो स्टीम यूज हो रहा है वही पानी को गर्म करने में ही यूज हो जा रहा है, एक्स्ट्रा स्टीम रह ही नहीं रहा है कि वो डीएरेशन मतलब स्ट्रिपिंग एक्शन में काम में है। बल्कि यहाँ पे जो पानी अगर स्टीम बाहर निकल रहा है इसका मतलब मैंने सफिशिएंट स्टीम प्रोवाइड किया था हीटिंग के लिए, जो स्टीम कंडेंस हुआ कंडेंस हुआ, इसके बावजूद भी थोड़ा स्टीम बचा रह गया जो कि स्ट्रिपिंग एक्शन के काम में आया, ठीक है। अब हम पहले ये समझते हैं कि ये जो स्टीम है वो नॉन कंडेंसेबल गैस का पार्शियल प्रेशर कैसे कम कर रहा है, ये हम समझते हैं। और यहाँ पे हम ये भी समझते हैं कि पार्शियल प्रेशर कम होने की वजह से ये डीएम वाटर में जो अनकंडेंसेबल गैस है वो बाहर क्यों होने क्यों निकल जा रहा है, ये हम समझते हैं। तो इसको समझने के लिए ना हमें एक लॉ के पढ़ना है, हेनरी लॉ पढ़े हैं। हेनरी लॉ बोलता है कि अगर कोई गैस है तो बेसिकली ये बताता है कि अगर लिक्विड है, लिक्विड में जो गैस का कितना घुलेगा, कितना डिजॉल्व होगा, वो डिपेंड करता है कि लिक्विड के ऊपर उस गैस का पार्शियल प्रेशर कितना है। तो अगर पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होगा तो लिक्विड के अंदर गैस ज़्यादा डिजॉल्व रहेगा, और पार्शियल प्रेशर कम होगा तो लिक्विड के अंदर गैस कम डिजॉल्व होगा, मतलब अल्टीमेटली गैस बाहर आ जाएगा। तो, तो हमारा तो ये तो समझ में आ गया कि पार्शियल प्रेशर कम होने की वजह से गैस क्यों बाहर आ रही है, ये बात तो समझ में आ गया। अब हम ये समझ में आ रहे, समझना है कि ये स्टीम जो है ये पार्शियल प्रेशर को कम कैसे कर रहा है। तो देखिए इसको समझने के लिए ये देखिए पार्शियल प्रेशर का फॉर्मूला देखिए। पार्शियल प्रेशर अगर ऑक्सीजन की बात किया जाए तो total pressure time moles fraction of oxygen देखना पड़ेगा। अब देखिए टोटल प्रेशर जो है ना, टोटल प्रेशर जो है ये तो कांस्टेंट रहेगा। ये क्यों कांस्टेंट रहेगा? क्योंकि deaerator का प्रेशर जो है वो कंट्रोल होता है। deaerator का प्रेशर जो है कंट्रोल होगा, ये वेंट, ये टॉप वाला जो pressure control वाल्व है और स्टीम के pressure control वाल्व से प्रेशर तो कंट्रोल होगा, तो प्रेशर तो कांस्टेंट रहेगा। अब प्रेशर कांस्टेंट है, मान लीजिए हमने एक deaerator को से पॉइंट फाइव के जी प्रेशर पे हमने सेट कर रखा है, तो प्रेशर तो कांस्टेंट है। अब इसमें अगर हम स्टीम घुसा दे रहे हैं तो ultimately mole fraction of water बढ़ा रहे हैं। अब मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर बढ़ेगा तो ये टोटल मोल फ्रैक्शन तो वन होना है, यानी मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन और मोल फ्रैक्शन ऑफ CO2 तो घटेगा। मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन घटेगा और मोल फ्रैक्शन ऑफ CO2 घटेगा, तो इसका मतलब पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन घटेगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 घटेगा, और इसका मतलब क्या होगा कि आपका वाटर में से O2 और CO2 बाहर निकल जाएगा और वो अल्टीमेटली वेंट में चला जाएगा। तो पार्शियल प्रेशर क्यों कैसे घट रहा है ये समझ में आ गया कि जो हम एक्स्ट्रा स्टीम प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि मतलब जो स्टीम पानी को बॉयल करने में यूज हो गया, इसके अलावा जो बचा है एक्स्ट्रा स्टीम वो जो वेपर फेज में ही रह गया, वो एक्चुअली जो वेपर फेज में मोल फ्रैक्शन है वो वाटर का बढ़ा दिया, और मोल वाटर का मोल फ्रैक्शन बढ़ने की वजह से ऑक्सीजन और CO2 का मोल फ्रैक्शन घट गया, और इसकी वजह से पार्शियल प्रेशर जो है ऑक्सीजन और CO2 का घट गया, और इसका मतलब पानी में से ऑक्सीजन और CO2 बाहर आ गया। एक बात। दूसरा बात यह है कि जब एलपी स्टीम यूज होता है वाटर को बॉयल करने में, तो वाटर बॉयल होता है तो वाटर में से भी कुछ स्टीम बनता है, तो वाटर में से भी कुछ स्टीम बनता है तो वो भी मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर का बढ़ाता है। तो एक तरह से इस तरह से इस, इसलिए इस deaerator वर्किंग को ना एक तरह से बोल जाता है कि थर्मल, थर्मल डीएरेशन प्रोसेस है, कि मतलब पानी को गर्म कर दिया और इसकी वजह से ऑक्सीजन और CO2 बाहर निकल गया। तो वो पानी गर्म होने की वजह से भी वाटर कुछ वेपोराइज हो गया, तो एक एक्स्ट्रा स्टीम जो प्रोवाइड किए थे वो और वाटर कुछ वेपोराइज हो गया, ये ultimately mole fraction of H2O बहुत बढ़ा दिया और इसकी वजह से पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन और CO2 घट गया और इसकी वजह से वो मोल निकल गया। तो ये इसका working principle है। तो मुझे लगता है यहाँ पे ये बात एकदम क्लियर हो गई। अब देखें जो डी, जो पानी अब एक तरह से इस डीएम वाटर को हम बोलेंगे अब boiler feed water बन गया, अगर ऑक्सीजन इसमें से निकल जाता है तो अल्टीमेटली जो है ना इस मैकेनिकल प्रोसेस से बहुत हद तक ऑक्सीजन निकल जाता है, up to seven parts per billion तक ऑक्सीजन रह जाता है, मतलब बहुत कम ऑक्सीजन रह जाता है, यहाँ तक सेपरेशन हो जाता है। लेकिन हमें जो boiler feed water है ना, जो कि boiler में भेजना है, उसमें इतना भी ऑक्सीजन नहीं रहना चाहिए, एकदम कम रहना चाहिए। तो ये जो बाकी का ऑक्सीजन है ना, उसको रिमूव करने के लिए केमिकल्स का यूज होता है, केमिकल डोजिंग यूज होता है। तो केमिकल डोजिंग मेनली हाइड्रोजन का किया जाता है, हाइड्रोजन या फिर N A two S O three मतलब सोडियम सल्फाइट, इसका यूज किया जाता है। हाइड्रोजन और सोडियम सल्फाइट का यूज किया जाता है और उसकी मदद से बाकी का ऑक्सीजन निकाला जाता है। तो उसको के, उस केमिकल की मदद से यूज किया ऑक्सीजन रिमूव किया जाता है, इसलिए उसको केमिकल एक्सकेवेंजर भी बोलते हैं, ऑक्सीजन एक्सकेवेंजर भी बोलते हैं, जो कि ऑक्सीजन को खा जाता है वो केमिकल। तो अल्टीमेटली इसका मतलब क्या हुआ, अगर deaerator आपका अच्छा काम करेगा ना तो आपका केमिकल कंजम्पशन घट जाएगा, और deaerator खराब काम करेगा तो केमिकल कंजम्पशन बढ़ जाएगा और केमिकल बहुत महंगे होते हैं। ठीक है, तो ये बात हमें समझ में आ गया कि यहाँ पे जो पानी बन गया ये ऑलमोस्ट इसमें से ऑक्सीजन निकल गया, बाकी का बचा हुआ काम को केमिकल्स को करना है, हाइड्रोजन को करना है। अब देखिए यहाँ पे जो है ना, ये जो स्टीम हम प्रोवाइड करते हैं, इस स्टीम के साथ एक और लाइन है, ये जो डायरेक्टली स्टोरेज टैंक में भी जाता है। तो पानी जो गिरा यहाँ पे, जब पानी आके चला गया, चलिए मैं इसको ब्लू कलर से, सॉरी मैं इसको ब्लू कलर से ही दिखा देता हूँ, यहाँ पे पानी भर गया। अब इसमें एक और लाइन है, स्टीम का लाइन, ये पूरा पेरीफेरी में घुसा रहता है। ये स्टीम का लाइन जो है, ये स्टीम यहाँ पे एक स्टीम दिखा है जिसको लिखा है स्टार्टअप स्टीम। तो यहाँ पे इसका क्या इसका क्या पर्पस है, तो देखिए यहाँ पे जो ये जो लाइन है, ये जो स्टीम है, इस स्टोरेज टैंक में भी हम लोग स्टीम चार्ज करके रखते हैं स्टार्टअप के टाइम। क्यों रखना पड़ता है? क्योंकि देखिए इस deaerator का एक कैपेसिटी लिमिटेड है। स्टार्टिंग में में तो जब हम लोग प्लांट रनिंग होता है तो उसमें बहुत हद तक कंडेंसेट आता है और कंडेंसेट का अच्छा खासा टेम्परेचर रहता है, ठीक है, और कंडेंसेट में ऑक्सीजन भी बहुत कम ही रहता है, ठीक है। तो लेकिन अगर फर्स्ट टाइम स्टार्ट कर रहे हैं प्लांट को, तो जहाँ पे टरबाइन अभी चल ही नहीं रहा है, तो पूरा पूरा डीएम वाटर लेंगे तो इस deaerator का उतना कैपेसिटी नहीं रहता है कि पूरा ऑक्सीजन और CO2 को निकाल दे। तो उस समय जो स्टोरेज टैंक में आएगा ना, तो उसमें पूरा ऑक्सीजन CO2 नहीं निकल रहेगा। तो इसलिए स्टार्टअप के टाइम में इस स्टोरेज टैंक में भी स्टीम एक्स्ट्रा प्रोवाइड करते हैं ताकि डीएरेशन प्रोसेस में मदद करे। तो यहाँ पे जब स्टीम जाता है तो एक तरह से बहुत एजिटेशन करता है पानी में का, और पानी में से ऑक्सीजन और CO2 को निकाल देता है। हीटिंग करके बॉइलिंग करता है, बॉइलिंग करने से पार्शियल प्रेशर घट जाता है क्योंकि मोल फ्रैक्शन ऑफ एच टू बढ़ता है और इसी वजह से यहाँ पे भी फर्दर डीएरेशन प्रोसेस होता है। तो कई जगह पे तो ये सिर्फ स्टार्टअप में काम में आता है और कई जगह पे ऐसा होता है कि यहाँ पे भी देते हैं और नीचे भी दे देते हैं। अगर ऐसा ऐसा डिजाइन है कि नीचे भी दे रहे हैं ताकि कुछ रेजिडुअल ऑक्सीजन या CO2 रह गया उसको भी हम सेपरेट कर रहे हैं, इस तरह का डिजाइन है, तो ऐसे डिजाइन में केमिकल का जो एडिशन है वो यहीं पे कर देते हैं डी स्टोरेज टैंक में, क्योंकि ये बेस्ट तरीका होगा ना, क्योंकि यहाँ पे स्टीम जा रहा है और वो एजिटेशन कर रहा है, एजिटेशन कर रहा है, और यहाँ पे अगर हम हाइड्रोजन और कोरोजन इनहिबिटर को पुट करें तो बहुत अच्छा वेल मिक्स्ड हो जाएगा, और वेल मिक्स्ड हो जाएगा तो फिर आराम से Boiler feed water pump के थ्रू आप इसको यूज कर पाएंगे, तो वहाँ पे ऐसे कर, करते हैं। और अगर इसको सिर्फ स्टार्टअप में यूज करते हैं तो जो केमिकल एडिशन होता है वो feed water line, boiler feed water suction line में रहता है, ठीक है। तो ये एक, एक यहाँ पे एक ये अरेंजमेंट है। इसके अलावा एक और चीज़ देखिए, यहाँ पे एक अरेंजमेंट ऐसे दिया है और यहाँ से एक लाइन दिया है और वो ड्रेन में चला गया। तो इसका क्या पर्पस है? तो देखिए deaerator में ना हम लोग लेवल अच्छा खासा मेंटेन करते हैं, बहुत अच्छा खासा, मतलब अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट, नब्बे परसेंट इस तरह से रखते हैं, तो बहुत भरा हुआ रहता है deaerator, ठीक है। ये क्यों भरा रहता है इसके बारे में हम लोग थोड़ी देर बाद में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे अगर यहाँ तक अगर बहुत भरा हुआ है तो एक बहुत चांसेज है कि अगर कभी लेवल बहुत बढ़ गया तो ये पानी यहाँ तक आ जाएगा, और अगर पानी यहाँ तक आ गया तो ये तो पूरा deaerator कॉलम यानी स्ट्रिपर कॉलम पूरा फ्लड हो जाएगा। पूरा फ्लड होने के कारण से ये पानी तो एटमॉस्फेयर में भी बाहर भी जा सकता है वेंट से। तो ऐसे केसेस के लिए ना हो, इसलिए deaerator में एक ऊपर से एक ऐसा फनल जैसा बना करके एक लाइन दिया रहता है कि लेवल अगर एक्स्ट्रा बढ़ गया तो उसको डायरेक्टली ओ डब्ल्यू एस में ड्रेन हो जाएगा। वो भी एक level control वाल के साथ ही रहता है। तो एक लेवल हम लोग कंट्रोल कर रहे हैं पानी के इनलेट फ्लो से, मान लीजिए एटी फाइव परसेंट, और इसको मैंने नाइन्टी फाइव परसेंट में सेट दे दिया कि गलती से अगर नाइन्टी फाइव परसेंट तक लेवल जाए तो ये ड्रेन हो जाएगा। तो ये दोनों को मैं देख लेता हूँ कि एक्चुअली में दिखता कैसे है। ये देखिए, ये जो स्ट्रीम जो लाइन जो था जो नीचे जाता है जिसको स्टार्टअप लाइन बोल रहा था, और ये ओवरहेड ओवरफ्लो जो लाइन है जो कि अगर एक्स्ट्रा ओवरफ्लो एक्स्ट्रा लेवल हो जाएगा तो ये ड्रेन में हो जाएगा, ठीक है। तो ये, ये पॉइंट हमें समझ में आ गया। अच्छा, मैं deaerator के working principle के बारे में मैंने जो ये समझाया है हेनरी लॉ, बहुत लोग ऐसे भी समझाते हैं कि पानी में जो गैसेस की सॉल्युबिलिटी होती है वो टेम्परेचर के आ, मतलब इन्वर्स सॉल्युबिलिटी होती है, मतलब टेम्परेचर बढ़ने से गैसेस की सॉल्युबिलिटी घट जाती है, इसलिए इसको थर्मल डीएरेशन भी लोग बोलते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, ऑक्सीजन की सॉल्युबिलिटी पानी में जो है टेम्परेचर बढ़ने से घट गई है, तो जैसे जैसे हम गर्म करते जाएंगे तो ऑक्सीजन की सॉल्युबिलिटी घट जाएगी और इसलिए डीएरेशन हो जाएगा। तो ऐसे बहुत सिंपल तरीका से भी लोग समझा देते हैं, ये भी तो ठीक है, इसमें भी चलेगा, कोई बात नहीं। यहाँ पे एक बात समझ में आ रहा है कि अगर इस ये कॉन्सेप्ट है तो इसका मतलब पानी को जितना गर्म कर सकते हो उतना गर्म करो, तो कहाँ तक गर्म कर पाएंगे हम लोग, ज़्यादा से ज़्यादा उसके सैचुरेशन टेम्परेचर तक यानी बॉइलिंग टेम्परेचर तक ही गर्म कर पाएंगे, क्योंकि उससे ज़्यादा गर्म करेंगे तब तो पानी खुद ही वेपराइज हो जाएगा। तो इसीलिए ये डीएरेशन में ना वाटर जो है वो स्टीम, वाटर जो है वो स्टीम द्वारा अप टू बॉइलिंग पॉइंट तक गर्म हो जाता है। ऐसे भी कोई भी डिस्टिलेशन कॉलम और स्ट्रिपिंग कॉलम में हर एक ट्रे पे जो भी लिक्विड होता है वो बॉइलिंग पॉइंट टेम्परेचर पे होता है और वेपर जो होता है वो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर पे होता है। तो ऑब्वियसली ये जो पानी है ये बॉइलिंग पॉइंट टेम्परेचर तक ही रहेगा।
तो इसका मतलब क्या है कि इस ट्रे के बॉटम से जो लिक्विड आ रहा है वो एक तरह से मतलब जो पानी आ रहा है वो बॉइलिंग टेम्परेचर पे है। अगर बॉइलिंग टेम्परेचर पे है तो यहाँ पे जो स्टोरेज टैंक पे जो लिक्विड भरा हुआ है तो उसमें टेम्परेचर और प्रेशर में एक रिलेशन होगा। यहाँ पर जो प्रेशर होगा उसी के करस्पॉन्डिंग इस पानी का सैचुरेशन टेम्परेचर होगा। तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं यहाँ का pressure control कर रहा हूँ इस वेंट के थ्रू तो टेम्परेचर फर्दर हमारा कंट्रोल हाथ में नहीं रहेगा। टेम्परेचर जो है उस प्रेशर के करस्पॉन्डिंग जो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है वही हो जाएगा, ऑटोमेटिकली डिसाइड हो जाएगा। तो हमारे हाथ में दो पैरामीटर नहीं है, प्रेशर और टेम्परेचर दो पैरामीटर नहीं है, एक ही पैरामीटर है प्रेशर, या फिर अगर टेम्परेचर कंट्रोल कर रहे हैं तो फिर टेम्परेचर, कोई एक ही पैरामीटर। तो ऑब्वियसली हम लोग pressure control करते हैं वेंटिंग से, तो प्रेशर कंट्रोल करने से हमारा टेम्परेचर भी कंट्रोल हो जाता है। ठीक है, अब इस डायग्राम को थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे मैंने एक दो लाइनें बनाई है। एक कंडेंसेट की लाइन जो हीट एक्सचेंजर या रिबॉयलर से आ रहा है उसको तो डायरेक्टली स्टोरेज टैंक पर घुसा दे रहा हूँ, और एक कंडेंसेट जो टरबाइन के या सरफेस कंडेंसर से जो आ रहा है उसको मैंने डीएम वाटर के साथ ही किया। तो ऐसा क्यों? तो इसका रीज़न यह है कि जो टरबाइन से जो कंडेंसेट बनता है ना वो सरफेस कंडेंसर और हॉट वेल के थ्रू आता है, ये सारे वैक्यूम में रहते हैं। तो कई बार अगर उसमें कुछ लीक है तो इस कंडेंसेट में ऑक्सीजन आने की चांसेज है, सी ओ टू, ऐसे तो ये नॉन कंडेंसेबल गैस एंट्री होने के चांसेस है, इसीलिए इसको हम लोग deaerator के थ्रू पास कराते हैं। लेकिन अगर कोई रिबॉयलर है या हीट एक्सचेंजर है जिसमें हमने स्टीम यूज किया था रिबॉइलिंग के एक्शन के लिए और फिर जो स्टीम कंडेंसेट बनता है तो उसको हम डायरेक्टली स्टोरेज टैंक पे ले लेते हैं। ऐसा करने से हमारा deaerator का लोड घटता है और इसका ज़रूरत भी नहीं है deaerator के थ्रू पास कराने के लिए, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन और सी ओ टू आने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि इसका प्रेशर तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा ही होता है। अगर कुछ लीक लाक हुआ तो उसमें पानी ही बाहर जाएगा, एयर अंदर नहीं घुसेगा। तो इसी इसीलिए यहाँ पे डाल दिया। उसी तरह अगर जैसे ये boiler feed water pump है, इसका एक ऑटो रिसर्कुलेशन वाल्व होता है, ये मल्टी स्टेज पंप होते हैं मोस्ट ऑफ द केसेज में, और गलती से अगर डिस्चार्ज वाल्व बंद हो गया या boiler feed water consumption बहुत कम हो गया तो उस केस में यहाँ प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है और जो कि इम्पेलर को डैमेज कर सकता है। इसलिए यहाँ पे एनआरबी में एक ऑटो रिसर्कुलेशन वाल्व होता है, जैसे ही प्रेशर बढ़ेगा ऑटोमेटिकली रिसर्कुलेशन हो जाएगा। और इसको भी deaerator के थ्रू पास कराने की जरूरत नहीं है, इसको डायरेक्टली हम स्टोरेज टैंक में ही घुसा सकते हैं, इसलिए ये इस, इस तरह से दिया हुआ है। इसके अलावा कुछ ड्रेन लाइन है, इसका तो जरूरत एम एन आई में रहता है जब पूरा deaerator को खाली करना था उसके लिए। तो ये आशा करता हूँ कि यहाँ पे पूरा आपको डायग्राम समझ में आ गया होगा। एक पी एस बी भी दे रखा है, पी एस बी, सेफ्टी वाल्व है यहाँ पे, तो ये डायग्राम ऑलमोस्ट टोटल समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब हम लोग बात कर रहे हैं, करते हैं इसके ऑपरेटिंग पैरामीटर्स के बारे में कि deaerator का ऑपरेटिंग पैरामीटर्स क्या-क्या है और deaerator का ऑपरेटिंग पैरामीटर चेंज करने से क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ेगा।
देखिए, हमने ये बात किया था कि ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर या CO2 का पार्शियल प्रेशर अगर हम कम करेंगे तो वो वाटर में से जो डिजॉल्व है वो बाहर निकल जाएगा और इस तरह से डीएरेशन प्रोसेस हो जाएगा। और इसके लिए हमने बात किया था मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन कम करो, मोल फ्रैक्शन ऑफ CO2 कम करो या मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर बढ़ा दो। अच्छा, ये बात अगर सही है तो ये बात भी सही है कि अगर हम टोटल प्रेशर भी कम करेंगे तो भी तो पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन या CO2 कम हो जाएगा, मोल फ्रैक्शन ना चेंज करके। मतलब मैं बोल रहा हूँ कि स्टीम का फ्लो कांस्टेंट रखते हुए अगर deaerator का प्रेशर कम किया जाएगा तो भी पार्शियल प्रेशर कम हो जाएगा और डीएरेशन प्रोसेस प्रमोट होगा। तो ये बात एकदम सही है। तो इसीलिए अगर यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर ऑक्सीजन स्केवेंजिंग के, के, केमिकल का एक्सपेंस अगर घटाना है तो deaerator का प्रेशर कम करने से डीएरेशन प्रोसेस प्रमोट होता है और इसी वजह से आपको, आपको ये ऑक्सीजन रिमूवल प्रोसेस बहुत अच्छा होता है। तो इस, तो अगर ऐसा है तो फिर तो प्रेशर घटा दो। हाँ, तो मैंने घटा दिया। अब आप बोलोगे अच्छा थोड़ा और घटा दो, बढ़िया है, और ऑक्सीजन निकल जाएगा और CO2 निकल जाएगा कम ही स्टीम कंजम्पशन में। तो मैंने क्या किया, और घटा दिया। तो आपने बोला और घटा दो, तो मैंने क्या किया, और घटा दिया। तो ऐसे घटाते घटाते अगर बहुत कम प्रेशर कर देंगे तो क्या ये प्रॉब्लम इम्प्रूव होता रहेगा? नहीं, ये एक टाइम तक होगा। एक टाइम के बाद क्या होगा, हमने जैसे डिस्टिलेशन कॉलम में भी फ्लडिंग के बारे में पढ़ा था, वही यहाँ पे भी हो जाएगा। अगर प्रेशर आप बहुत कम करते जाएंगे तो एक टाइम पे क्या होगा कि इस, ये जो स्टीम है इसका वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट बहुत बढ़ जाएगा और ये कॉलम को, इस stripper column को फ्लड कर देगा, क्योंकि वेलोसिटी बढ़ने की वजह से इंट्रेनमेंट फ्लडिंग हो जाएगा। इस फ्लडिंग के बारे में हमने बात किया था एक वीडियो में, उसमें आप देखेंगे। तो इसलिए अगर प्रेशर कम करने से प्रेशर कम करने से अगर डीएरेशन इंप्रूव हो रहा है वहाँ तक ठीक है, बट एक लिमिट से ज़्यादा प्रेशर नहीं कम कर सकते। उससे कम करेंगे तो फ्लडिंग हो जाएगा और एटमॉस्फेयर में स्टीम ना करके पानी, मतलब जो डीएम वाटर जो आ रहा है वो अल्टीमेटली ऊपर जाने लगेगा, वेंट से बाहर जाने लगेगा, डीएम वाटर नीचे नहीं आ पाएगा। तो इसलिए एक प्रेशर कम करना ठीक है, लेकिन एक लिमिट तक ही कम कर सकते हैं। दूसरी बात, इसके अलावा क्या है, अगर तो हमको डीएरेशन प्रोसेस, प्रोसेस इंप्रूव करने का एक ऑप्शन है कि प्रेशर को थोड़ा कम करो, प्रेशर कम करने से डीएरेशन प्रोसेस ठीक होता है। इसके अलावा स्टीम वेंटिंग बढ़ा दो, क्योंकि जितना ज़्यादा स्टीम वेंटिंग बढ़ाओगे उतना मोल फ्रैक्शन ऑफ H2 बढ़ेगा, उतना ही ज़्यादा डीएरेशन प्रोसेस इंप्रूव होगा। इसके अलावा स्टीम कंडेंसेट रिकवरी बढ़ा दो, क्योंकि स्टीम कंडेंसेट का टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, डीएम वाटर का टेम्परेचर कम रहता है, तो अगर स्टीम कंडेंसेट बढ़ा देंगे तो उसकी वजह से भी, और स्टीम कंडेंसेट में ऑक्सीजन और CO2 भी बहुत कम रहता है, तो उसका पार्शियल प्रेशर ऑलरेडी कम रहता है, तो उसकी वजह से डीएरेशन प्रोसेस इंप्रूव होता है। उसी तरह अगर डीएम वाटर को प्रीहीट करके लाया जाए तो स्टीम का बहुत सारा पार्ट जो बॉइलिंग करने के लिए यूज में आ रहा है उसका ज़रूरत नहीं पड़ेगा, तो उस केसेस में भी डीएरेशन प्रोसेस इंप्रूव होगा। तो ये सारे तरीके हैं डीएरेशन प्रोसेस इंप्रूव करने का। और अब हम लोग फाइनली बात करते हैं कि deaerator को हम लोग हाइट पे रखते हैं, वो क्यों रखते हैं।
तो deaerator पर हाइट पर इसलिए रखते हैं ताकि जो बी एफ डब्ल्यू पंप का है वो नेट पॉजिटिव सक्शन हेड मिल सके। देखिए deaerator के जो स्टोरेज टैंक में जो लिक्विड है वो बॉइलिंग लिक्विड है, मतलब यहाँ पे जो प्रेशर है और टेम्परेचर है वो सैचुरेशन प्रेशर और टेम्परेचर है। और हमने बात किया था कि जब भी बॉइलिंग लिक्विड होता है, और NPSH का एक वीडियो है, हमने बहुत अच्छे से उसमें डिस्कस किया था कि NPSH, ये वीडियो आप देख लीजिएगा जहाँ पे हमने NPSH available और रिक्वायर्ड के बारे में डिस्कस किया था। और वहाँ हमने सॉरी वहाँ हमने बताया था कि अगर बॉइलिंग लिक्विड है तो उसमें जो NPSH है ना वो डिपेंड करता है सिर्फ हाइट पे, क्योंकि जो प्रेशर है ना, वेसल का जो प्रेशर है और वेपर प्रेशर वो बराबर हो जाता है। क्योंकि यहाँ पे जैसे इस, इस, अ, boiler feed, deaerator drum से अगर हम इस boiler feed water pump का अगर NPSH कैलकुलेट करना है तो यहाँ का प्रेशर PS यानी suction pressure minus vapour pressure by rho g plus V square by two g, ये हमें कस्टमरी डेफिनेशन जो है NPSH का वो लेना पड़ेगा, सॉरी। और वो अगर हम लेते हैं तो इसका मतलब हमको यहाँ पे अगर सक्शन प्रेशर अगर हम निकालते हैं, सक्शन प्रेशर निकालने के लिए मैंने यहाँ पे और यहाँ से बर्नौली इक्वेशन लिख दिया, यहाँ पे बर्नौली इक्वेशन लिखेंगे तो यहाँ पे प्रेशर है पी वन, पोटेंशियल एनर्जी है रो जी एच, यहाँ पे प्रेशर है P S suction pressure plus half rho V square. इसको हम निकाल करके सक्शन प्रेशर यहाँ से निकालें और इस सक्शन प्रेशर को इस एक्सप्रेशन में रख दिया है तो यहाँ पे ये एक्सप्रेशन आ रहा है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो वेपर प्रेशर है ना वो वही है, वो यहाँ का प्रेशर है, क्योंकि मैंने बात किया था कि ये बॉइलिंग लिक्विड है, तो बॉइलिंग लिक्विड है तो मतलब deaerator का प्रेशर उस लिक्विड का वेपर प्रेशर बराबर ही होगा, क्योंकि बॉइलिंग सैचुरेशन टेम्परेचर पे है और सैचुरेशन प्रेशर पे है, तो इसलिए ये कट जाएगा, ये कट गया और ये भी अल्टीमेटली कट जाएगा। तो NPSH available जो है ना वो बेसिकली हेड पे ही डिपेंड करेगा। अच्छा, कुछ फ्रिक्शनल लॉस और ले लो तो हेड माइनस फ्रिक्शनल लॉस। तो इस तरह से NPSH ना वो इस deaerator का प्रेशर बढ़ाओ घटाओ उस पर कुछ पे डिपेंड नहीं करेगा, मेनली हेड पे डिपेंड करेगा। तो हेड कहाँ से देंगे, हाइट से। तो इसलिए हम लोग deaerator को हाइट पे रखते हैं ताकि हेड मिल सके और बी एफ डब्ल्यू पंप कैविटेट नहीं कर सके। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।